नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन शिवात करेंगे खबरों की आज सीम योगी आदितनाथ वानसी दौरे पर रहने वाले हैं और यहां मंदिर में पूजा अरशना करेंगे दर्शन पूजन करेंगे श्रावर महीनी की तैयारियों का सीम जायजा भी लेंगे चार बजे वानसी के जगतपुर इंटर कॉलेज में जन सभा करेंगे आपको बता दे कि किंद्र सरकार के 9 साल क्यों प्रबधियों को लेकर जन सभा कारिकरम है इसके बाद सीम किसानों को बड़ी सौगात दे सकते हैं कारखिया गाओं में बने पैक हाउस को हरी जंडी दिखाएंगे काशी दौरे पर रहेंगे सीम योगी आदितनाथ मंदा यूग तुर रोशन जेकेब ने निरिक्षन किया है अवेद अतिक्रमन और ट्राफिक विवस्ता का भी हाल चाल देखा है वहीं निरिक्षन के दौर बैटकों का दौर उनका जारी है बड़ी जानकारी स्वक्ति सीम योगी आदितनाथ वारनसी दौरे पर हैने वाले हैं पुलिस लाइन हलिपेट से शिकाशिर विश्वनाथ मंदिर जाएंगे मंदिर में सीम योगी आदितनाथ दर्शन पूजन कर सकते हैं शावन का महिना शुरू होने वाला है तो ऐसे में तयालियों का सीम योगी आदितनाथ जयाजा भी ले सकते हैं चार बज़े वारनसी के जगतपुर इंटर कॉलेज में जनसभा भी करेंगे के इन्द सरकार के नौ साल के उपलब्धियों को लेकर भी जनसभा कारक्रम के बाद सीम योगी आ अधितनाथ मंदा युक्त रोशन जेकेव ने निरीक्षण किया है अवेड अतिक्रमन और ट्राफिक ववस्था को लेकर हाल चाल जाना है निरीक्षण के दौरान अधिकालियों को तमाम दिशा निर्देश दिये गए हैं और कहा गया है कि शहर बर में अवेड अतिक्रमन बिल्कुल भी बरदाश नहीं किया जाएगा ते बड़ी खबर है उत्यप्रदेश के इस वक्त की क्योंकि सीम योगी आदितनाथ वाना से आ रहे हैं प्रधान मंत्री नरिंद्रमोदी का संसभी शित्र है अगर देखा जाए तो यह जो दौरा है बहुत मैंत्रपूर हो जा कि इस सरकार के 9 साल जो पूरे हुए हैं जो काम की हैं कि इस सरकार निन नौ साल में उसके प्लिवदियों को लेकर एक जन सभा भी करेंगे इस कारिक्रम के बाद स्यम योगी आदितनाथ किसानों को बड़ी सौगात देनी जा रहे हैं कार्किया गाउं में बने पैक हाउस को हरे जन्री भी दिखाएंगे और काशी दौरे पर स्यम योगी आदितनाथ का बहुत महत्तोपून कारिक्रम और इसका बत्ताब अपडेट के लिए मेरे से योगी राजकिशो मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है राजकिशो राज सीम योगी आदितनाथ वार्नसी जा रहे हैं वार्नसी प्लाहन मंत्री नरेंद्रमोदी का संसद्य शित्र है तो इस लिहास से कितना इस तरीके से देखे जा रहे हैं इस तरीके से मुक्ष मंत्री योगी आदितनाथ अलग बगी दोपर हर तीन बजे वार्नसी पहुंचेंगे यहां पर प्लिस लाइन पैट से काशी विशनात मंद्र जाएंगे उसके बाद सिम योगी दर्शन पूजन भी करेंगे उसके पूरा हुआ है इस तरह देखा जाए तो परदान मंद्री नहीं को भी है संसद्य शेतर भी है तो ऐसे मुक्ष में कहने कहीं कि इस तरह से रुख रखा जा रहा है वह भी बहुत मैत्पूर्ण हो जाता है जिस तरह से हमने देखा कि कि 2020 के बाद से ही लगातार जो астुष किसानों का अंदोलन शुरूAR कि शुरूर्ण शुरू हुआता लगातार भार्थी जंटापाटी की सरकार चेंडर में हो लगातार उसी तानों को लेकर बड़ी सवगापे दोने का काम कर रही है। लगातार भार्थी तरफ से लगातार भार्थी जो लेकर बड़ी सर्कार की जा रहा है। लगातार भार्थी तरफिक विवस्था जो है और जो अवैर्द क्रमण है उसको लेकर भी खासा फोकस किया रहा है। क्या बैठक में चर्चा हुई है किस तरह से ट्राफिक विवस्था को सचारू किया जाए क्योंकि आने वाले समय में देखे स्यावन का महीना शुरू हो जाएगा। उत्रप्रदेश से लाखो की संख्या में लोग हडवार जाते हैं कावर लेने के फिर आते हैं जल चड़ाने के लिए। प्रोशन जाके नहीं इस बड़ा फास्टा लिया है और जो इंक्रोश्मेंट है जो रोडों पर दुपाने या गाड़ी खड़ी होती उनको लेकर एक बड़ा भ्यान चलाए जाएगा जिसको लेकर मिंडल आइसमें ने जेशिया है। पिल्कुल यानिये कहा जा सकता है कि कानून व्यवस्था को लेकर और तमाम जो त्युहार आ रहे हैं अगामी जो त्युहार इसको लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोट पर है। पिल्कुल बिल्कुल पता भी कि आमे वाले संदे में एकक्ति जुलाई को जो त्युहार आने वाले हैं इसको लेकर भी प्रशासन पहले से सतर्थ है उनके लिए रोजनाप तयार किया गया रूट वर्जन भी बनाय जा रहा कि किसी प्रकार से आम जंदा को भी दिक्कतों क करना पड़े इसके साथ-साथ जो सामन यात्रियां हैं और जो इस्टेवार हैं उनको बंदे नजर देखते वी जो दुकाने लगती ही उनको लेकर भी खाक ख्याल कह जा रहा है साथ-साथ यहां पर किसानों को बड़ी सौगात दे सकते हैं इसके अलावा पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है लगातार बैठके कर रहे हैं कानून विवस्था पर डिसकेशन हो रहा है इसके अलावा तमाम दिशार निर्देश अधिकारियों को दिए जा रहे है साथी साथ रूट डाइवर्जन को लेकर भी ट्राफिक रूल्स को लेकर भी अवयत अथिक्रिबन को लेकर भी तमाम दिशार निर्देश दिए गए हैं ताकि किसी तरह के कोई भी गरबड़ी उत्रप्रदेश में ना देखी जाए चलिए आगे बट्टे उत्राखंट करोख करेंगे जहां पर लोकतन सनानियों का सम्मान कारिक्रम रखा गया है कावड यात्रा 2023 के तैयारियों के बैट्टक में शाविल होंगे सियम धामी आपको बता दे कि इसकी अलावा भी कई उनके मेत्वपून कारिक्रम आज लगे हुए है G20 सम्मिलन की तीसरी बैट्टक के अफसर पर आईजित गाला, डिनर, कल्श और इवनिंग और रातरी बोज़ पर भी समबाद कार्क्रम है यह देखा जाया है तो अलर्ट मोड पर पूरी तरीके से पुशकर सिंग धामी है और जिस तरह से केंद्र सरकार के नौसाल पूरे हो रहे हैं उसको लेकर इनका भी महा जल्संपर का भियान जो है वो चल रहा है तमाम जिलों का डौरा पहले कर चुके है जी ट्वैंटी की जो तीसरी बैठक है उसकी भी श्तमीक्षा कर रहे है साथी साथ कावड यात्रा जल शुरू होने वाले इसको लेकर भी क्या कुछ तयारिया है क्या कुछ आगे यहाँ पर डिसकेशन होगा उसको लेकर भी बैठक में लगातार शामिर हो रहे हैं लोकतन स पुशकर सिंझ धामी के आज मेरे तकुन कारिक्रम हैं ज़से पहला है कि लोकन सरानीओ का सम्मान कारिक्रम में शामिल होंगे З्यकारा और यात्रा यात्रा की तयारियों की बैटकतTime में भी शामिल हो סकते हैं पिल्कुल काजॉवल अंजिसर पर चार्च कारी करते हैं उसमें पर्थम्र recommends कुष्क उसित् धामिकार लगाया गया उस में लोग तानतितियों क्हानिक हैं उनका आज कहीं कहीं समॉन करते हुए मुंक्व्ध्य मंत्री पुष्क करेंगे इसके बाद अगर वहीं दूसरी महतपोर कारेकरम की बात करें तो राजबाने देहरदून तक्षिवाले भववन में मुख्यमंत्री पुछकर जिन धामी जो कावड यातरा शुरू होनी है उसकी तैयारियों को लेकर एक समिक्षा बैठा करेंगे यानि कि जाचतें स समिक्षा बैठा किस परकार होगी कि कावड यातरा को कि तरीकी से सुचारो रूप से चलाया जाए क्योंकि जब प्रदीश में कावड यातरा शुरू होती है तो कहीं ने कहीं हरिद्वार रिशी केस देहरादू या फिर यह बात कर लिजाए देव पर यागी है वो शेतर ह बहुत साथा ट्रैफिक की समस्या आती है अन्या चीजों की समस्या आती है तो ऐसे में राज्य सरकार उन सब तैयारियों को पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं और यही वज़ज़ा है कि प्रदेश के मुक्ते मंतरे पुश्का सिंग धामिया तमाम सार अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक करेंगे जिसमें पुरीस के अधिकारियों के तमाम सारे अधिकारियों मौजूद रहेंगे यह कहां चाल सकता है कि यातरा बहतर तरीके से चले चार धाम यातरा कर और कावड यातरा में भी किस तरीकी को परिशानी ना आए उसके लिहास से आज यह मैंतर कारे करम और मैंतर बैठक मुक्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी लेते पर नज़र आएंगे जे बिल्कुल इसके अनावाद G20 सम्मेलन की जो तीसरी बैठक है उसको लेकर क्या कुछ अबडेट है सुभाज बिल्कुल काज़ और G20 की जो तीसरी बैठक है वो भी होनी है और उसको लेकर मुक्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी भी आज उस बैठक से पहले एक डिनर कारे करम में मौझूद रहेंगे यानि कि नरेंद्र नगर में आज मुक्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी देर शाम है और G20 सम्मेलन जिस होटल में कराये जा रहे हैं उस होटल में शाम को मुक्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी का डिनर भी रखा गया है लेकिन क्योंकि जी ट्वर्टी केक में तो फोर जिम्मेदारी उतरा खान को भी मिली है और तीसरी बैठक भी नरेंद्र नगर में की जा डिनर कारिकरम में शामिल होंगे जी बिल्कुल सुबार शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए आप नजब ना कि रखेगा अपडेट लगातार लेते रहेंगे तो यहां महत्वपुन कारिकरम है जी ट्वेंटी की तीसी जो बैठक के स्को लेकर भी तैयारिया क को लेकर पार्किंग कर्मियों और बाइक सवार में जम कर मार पीठ हुई है जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारल हो रहा है आप भी चलन स्क्रीन पर वो वीडियो देख सकते हैं वारल वीडियो थाना टूला के ठाकूर बिरी सिंग कॉलेज का बताया जा कि मार पारिक सवार से पार्किंग कर्मियों आप बाइक करने पैसे मागे तो बाइक सवार दोरा है विडियोaja किया गया है इसके बाद पारकिंग करमियों और प्रमी होसार की भड़ वारल ufenशार कि गई बाइक सवार से मांगा गया, लेकिन बाइक सवार को अच्छा नहीं लगा, ऐसे में बहस शुरू हो गई, बहस के बीच मार्पीट शुरू हो गई, जिसका किसे ने वीडियो बना लिया है, वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारण हो रहा है, हाला कि इस पूरे मामल पर फिलहाल जाच परताल चल रही है, वहीं और रहया में आवारा जानवरों को बचाने के चक्कर में आटो बिजली के पोल से टक्रा गया, आटो में सवार नौ लोग घायल हो गई है, घायलों को पुलिस और एंबुलेंस की बदर से सामुदाइक स्वास केंदर में भरती क बतादे कि सबय परिवहन विभाग की लापरवाही साफतार पर देखने को मिल रही है, ओवरलोडिंग में आटो चालक मौत को दावत देते हैं, कई एक्सिदेंट हो चुके हैं, साथी कई लोगों की मौत तक हो चुकी है, लेकिन सवाल ये उटा है कि परिवहन विभाग ऐ परिवहन विभाग की तक दिया नहीं जा रहा है, रुजाना इस तरह की तस्वीरे साब में आती है, आवारा जानवर को बचाने की चकर में आटो बिशली के पोल से टकरा गया, हाथ से कशिकार हो गया है, नौ लोग जो आटो बस अवारते हो घायल हुए हैं, गायलों को प अब ऐसे में सवाल है कि परिवहन विभाग आखिर क्या कर रहा है, क्यों आखे मूंदे बैठा है? हरदोई में स्वास्त कर्मी का रूप्यों लेते हुए वीडियो वारल हो रहा है, वारल वीडियो हरपाल पूर CST का पताया जो रहा है, प्रसब के नाम पर महिला कर्मी के दवारा रूपए लेने की चच्चा तेज है, जिसको लेकर किसी ने वीडियो बनाया, सोशल मीडिय पर वारल कर दिया, वीडियो वारल होने के बार स्वास विभाग में हरकम मचिया है, लेकिनि पहला मौका नहीं से पहले इस तरह के आरोप लगातार लगते रहे हैं, चाहे वो कोई भी जिला हो, एक नएक तस्वीर ऐसी लगातार सामने आ रही है, ताजा मामला हर दोई से स सामने आया है, तस्वीरों में आप देख सकते हैं, जा आप रुपे लेते हुए, कुछ महिला जो कर्मी है, वो नजर आ रही है, वारल वीडियो हर पार को सी एच सी का बताया जा रहा है, तो सब के नाम पर महिला कर्मी के द्वारा पैसे लेने की चर्चा हो रही है, तस्व शताबदी ट्रेन से बाइक टकरा गई है, जिससे बाइक के पर खचे ओड़ गए, घटना में बड़ा हाथसा होने से बच गया, आपको बता दें कि जल्दे निकलने की ओड में बाइक ट्रेन से टकरा गई है, बाइक च्वालक बाइक छोड़ कर मौके से फरार हो गया है, टकर के बाद 15 मिनट शताबदी ट्रेन जो है वो रुकी रही है, मामला अजगैन मोहन व्रेलवे क्रॉसिंग का बताया जा रहे है, तस्वीर है आपके सामने हैं उन्हाओ कि जहां पर शताबदी ट्रेन आ रही थी और जिससे बाइक टकरा गई हाला कि बाइक सवार बच गय है 15 मिनट तक शताबदी ट्रेन है वो भी खड़ी रही है, मामला अजगैन मोहन व्रेलवे क्रॉसिंग का बताया जा रहा है, तस्वीर है आप देख सकते हैं किस तरह से बाइक के पूरे परकच्छी उड़ गए है हर दोर में एक यूवक अपने चचेरे भाई और कुछ दोस्तों के साथ शारदा नहर में रहाने गया था, उससे जैसे नहर में छलांग लगाई, छलांग लगाती, उसे तेज पानी का बहाव अपने साथ बहाने गया, तड़्यावा इलाके के सिक्रोही पुल पर वो इस हा बिचाया गया है, तड़्यावा और बगहुली पुलिस उसकी तलाश में जुची हुए, लेकिन अब तक उसका कुछ पता नहीं चल पाया है, कौंजी नहीर है, कौंग कहा बेट हुआ है, यह जेवेंदर है, उत्र रावनरेश करीब ठारवर्स के, यह जंसारी तड़्यावा के रहने वाली थे, शिक्रोही नहार कुल पढ़ता है, तड़्यावा थारा चेटरे में, वहां अपनार में अस्नार कर रहे थे, अस्नार कर को मदस से तलास की जाने अभी, अभी हर दोई में रिटारेट फॉर्जे की सड़क हादसे में दर्दनाक मौत हो गई है, मृतक खेद देखकर बाइक से वापस लाट रहा था, हादसा बिल्गराम गोर पर छोहा पुलिया पर हुआ है, अग्यात तेज रफतार वाहन ने बा कालिकल कालिज ले जाते समय शक्स की मौत हो गई है, मतक कोतवाली शेर के मुहला आजाद नगर का रहने वाला था, और अभगा गाजिपूर से जहां मुखतार अंसारी पर पुलिस प्रशासन का एक बार फिर से आक्शन लगाता जारी है, पुलिस प्रशासन मुखतार के कर गुर्गे जाकिर और विकी की 1.5 करोड की संपत्ती को कुर्क कर लिया है, पुलिस से सदर कोतवाली शेतर के मुस्तवाबाद इलाके में जाकिर की संपत्ती कुर्क की है, गैंसर एक्ट के तहर पुलिस प्रशासन ने कुर्की की कारवाई की है, पुलिस ने जाकिर की ये प वोई जहांसे कि थारा तोड़ी फतेपुर के ग्राम बचीरा निवासीक परिवार में दरजनों ग्रामिलों के साथ उबजरादिकारी के पास पहुंचा जहां उन्होंने प्रातना पत्र देकर बताए कि उनके भाई अपनी पत्नी के साथ तीन साल पहले दिल्ली मज़्दूरी करने के लिए गया हुआ था जट से दोनों गए हैं उस दिन से भाई का कोई अता पता नहीं है नहीं भाई लोट कर आया है जो कि भावी बार बार घरा जाती है समन्द में जो भावी से भाई के बारें पूछा जाता है तो कोई सही जवाब नहीं देती तो वहीं घरवाले और परिजनों के मन में आशंका है कि कहीं भाई के साथ कोई अन्होनी तो नहीं हुई है तो वहीं ग्रामिलों ने उबज़ादिकारी से मामले को संज्यान लेते वे गुंचदा भाई के ओखोज जाने की मांग की है साथ ही अपनी भावी पर भी कई गंफीर आरोप लगाए है पिरमूद अच्छा किस गाउं की नवासी हो बचीरा अच्छा यह बताई आप लोग इतने सारे लोग आये हो गाउं के अश्टी अंतार के पास इनका भाई इनका भाई दिल्ली उनकी बहु दिल्ली गई तो तीन साथ से लोटके नहीं आई और अब खबर प्रेयाग्राआच्छी हंडियाप कोटवाली शित्र के अंतरगभा ऐने वाले हरीपुर सिधवार गाउं की है जहां तलाभ में ढूब हो गई हैं बताने ऑपढ़ते कि हरीपुर सिधवार गाउंनिवmm निवासी दो नाबालबिक भेशलाने के लिए बगल से ट्लाव में कहीं हुए थेग dhã वे लिए अपनिक स्वास के इंदर ठीला के बगल में से तलाब संख्या 405 में भैस दोने के लिए और पानी पिलाने के लिए तलाब में गए इसी दौरान दोनों बच्चे तलाब में डूबने लगे शो शराबा सुनकर मौके पर ग्रामनी खच्चा हुए और तलाब में डूब रहे द वहीं ललिदपुर के मौला नहरू नगर निवासी एक परिवार अपने खेद पर गया हुआ था जबी खेद पर पहुँशते ही अचानक उनके उपर गाओं के दबंग लोगों ने जोरदार हमला कर दिया अचानक उनके समले से परिवार अपने आपको बचाप करता हुआ नजर आया दो भाई और उनकी पत्नी को जम कर दबंगों ने पीटा है सभी को लगभग एक दजन से जादा लोगों ने लाठी डंडो लाद गूसों से जम कर पीटा है वहीं जाते जाते दबंग लोग जान से बार्णी की धमकी देते वे वहां से भाग खड़े हुए गटना स्थर से 112 पुलिस को भी पोन किया गया जब तक पुलिस पहुंशी तब तक दबंग मौके से भाग चुके थे पुलिस के दवारा पिडितों से शिकायती पत्र लेकर और पुलिस कारवाई में जुट गई है लेकिन पिडितों ने बताए कि कई बार दबंगो की शिकायत जिला प्रशासन से कर चुके है लेकिन कोई कारवाई नहीं होती है कि यह वा क्या गटना हुए जैने अपनी जमीन प्यावे गाई थे पखनी में तो जो सामने नहीं आओ पेवी हम जमीन गाए फुरे दूसर टेक्टर वाले को मिवारे जी बीच लोग हम चार लोग और हम लोगं का सामना नहीं कर सकते जी जान को मारने की चैकर में आदे हम लो वह यह टवे पूला डाले गए महिला करेंट की चपेच में आगए जिसको परिजलों न्सीसी अलिगंच में भर्तिक राया जहां डॉक्टर ने महिला को मिद्गोश्टित कर दिया सुश्णा पर पहुँचे कुलिस से महिला कर्शव को कबजे में लेकार पोस मार्थम के ले भेज दिया है मामना थान अलिगंच शित्र के इकरे का बताया जा रहा है वैं फिरोजबाद में सुभा से ही घने बादल च्हाए रहे दोपहर में जमकर मुस्लाधार कल बारिष होई है जिससे नगर की गलियां तालाप बन गए तस्विरए आपके सामने है वैस मुस्राधार बारिशी तो पईया वहान से लेकाच और पईया वहानों की भी रप्तार धीमी करती गाडियों पानी बढ़ने के कारण कई वहान बंध हो गया और लोग गाडियों में धक्का मारते नजर आ रहे हैं पईयिक पईय्षा और इस्थाने लोग का कहना है कि नगर पालि का दौषा और नालों के सफायी के नगर के नालही चौक पर रहे हैं जिसके वज़ए से बारिश का पानी घरों गरी महल्म में भषाता है फिलाल वही जमार्श रहे Cherry लोगों को करमी से रहत तो मिली लेकिन पाली भढ़ने से लोगों को खासा दिकते भी हुई है वहीं एटा पुलिस की यहां पर अनों की पहल सामने आई है जहां पुलिस से बारिश को लेकर लोगों को जाग रुक किया एटा सस्पी की रदेश पर कोतवाली नगर पुलिस ने बरसाथ के मौसा में विशली के खंबोग से दूर रहने की सलादी है माबना कोतवाली नगर शित्र के पचाली गेच का बताया जा रहा है वहीं अगर थराली की हम बात करें तो यहां नरायन बगर प्रखंड में पिछले कई महीनों से गौवंश पर लंपी विमारी का प्रकोब जारी है जिसे कई गौवंश असमे मौत के गाल में समा चुके हैं विकास खंड की लगभग सभी गाउं में पिछपले कई महीनों में गाएं बेलो बश्रों पर लंपी का प्रकोब जारी है इस विमारी से अभी तक बहुत काउं के पशु पाला काश्टकार अपने गौवंश मवीशियों को खोचुके हैं जिसमें लोगों में दहशत का महौल है हाला कि जुलब पशु चिकसाले विभाकियों से एक सचल चिकसाले वहान पिंडर घाटी के तीन विकास खंडों के विभिन हिस्सों में गौवंश मवीशियों के उप्चार के लोग तर्द कराए गया है ताकिस विमारी से निजात मिल सके किदाना धाम सहीद किदान घाटी में सुभा से ही जम कर बारिश कल देखी गई वहीं किदाना धाम जाने वाले मुके पड़ाव गौरिकुन से मिली जानकारी के मताब में कि खोटल की पिछिस दिवार तोड़कर पानी अंदर गुज गया जिसे लोगों में अफ्रत अफ्र किसी के साथ फिलाल का प्रों में इतना ही आप बने रही है न्यूस वाल इंटिया के साथ